जो जंदल का लाजा था एक दिन दुपहर के समय शिकार को खाने के बाद वो एक पेड के नीचे चैन की नीच सो रहा था तभी उस पेड के नीचे एक बिल में रहने वाला चूहा बाहर आया जैसे ही चूहे ने शेर को सोता हुआ देखा तो उसे मस्ती सुजी वो शेर के उपर चड़कर कूदने लगा जिसमें चूहे को बहुत मजा आ रहा था चूहे की इस हरकत से शेर जग गया और गुसे में जो से दखाब कर उड़ गया शेर के उपते ही चूहा दोड कर अपने बिल में जाकर चुक गया शेर ने इधर उधर देखा उसे कोई नहीं दिखा तो शेर वाफस गेहरी नीज सो गया शेर के सो जाने पर चुहा फिर से अपने बिल से निकला और शेर पर जाकर कुदने लगा उसकी पूच पर एक सिरे पर चड़ता और दूसरे सिरे सिर नीचे उतर जाता तो कभी दीरे दीरे जाता और शेर के बाल खीच कर अपने बिल में कुछ जाता बार बार शेर के ही खराब होती वो उठकर इधर उधर देखता लेकिन उसे कोई नजर नहीं आता और चुहा माजे से बिल में चुपकर शेर को परिशान होता हुआ देख रहा था इस बार जैसे ही शेर सोया तो चूहे नी उसकी पूच के बाल खिचने का निश्य किया और जैसे ही उसकी पूच के बास पहुचा शेर नी जट से चूहे को उसके पंजों में पकड़ लिया अब चूहा समझ गया कि उसकी वजह से शेर की नीद खराब हुई है और वो बहुत गुस्से में है इसलिए चूहे ने अपने प्राणों की रक्षा के लिए शेर से भी मांगनी शुरू कर दी और कहने लगा महराज मुझे छोड़ दीजिए मैं तो एक नन्हा सा चूहा हूँ मैंने गलती से आपके साथ शरारत कर दी लेकिन अगर आप मुझे छोड़ देंगे तो मैं आपका ये एहसान कभी भी नहीं भोलूँगा जब भी आपको जरूरत होगी तो मैं आपकी मदद के लिए जरूर आउंगा चूहे की ये बात सुनकर शेर हसने लगा और बोला तु एक छोटे से चूहे मेरी मदद करोगे मैंने अभी अभी शिकार खाया है जिससे मेरा पेप भरा हुआ है इसलिए मैं तुम्हे जिन्दा छोड़ रहा हूँ बरना मैं तुम्हे अभी खा जाता ये कहकर शेर ने चूहे को छोड़ दिया चूहा भी शेर को धन्यवाद कहकर म 20058 जाल विछ सरे रहा था गूमता हुआ वह शिकारियों के बीच्छाई हुए जाल में फस गया शिकारी शेर शेर को जाल में फसा देखकर गाउं से पिजरा लेने के लिए चले गए शेर जाल में फसा हुआ बहुत जोर-जोर से दहार ने लगा शेर की दहार उस चुहे ने और जंगल के दूसरे जानवरों ने भी सुनी चुहे ने जंगल के दूसरे जानवरों से शेर की मदद करने के लिए कहा जब वो शेर के पास पहुँचे शेर को जाल में फसा हुआ देखकर चुहे को एक आइडिया आया चुहे ने उस जाल के उपर चड़ कर अपने तेज दातों से जाल को जल्दी जल्दी काटना शुरू कर दिया थोड़ी ही देर में उसने जाल को काट दिया जिससे शेर जाल से मुप्त हो गया इसके बाद शेर में चुहे को धन्यवाद किया इस पर चुहे ने शेर से कहा कि मैंने आपको उस दित कहा था कि जब भी आपको मदद की जरूरत पड़ेगी मैं आपकी मदद करूँगा लेकिन आपने मेरी बात को मजाग में लिया था शेर को चुहे की ये बात याद आई और वो अपने कहे पर शर्मिंदा हुआ इसके बाद शेर ने चुहे से कहा कि आज से तुम मेरे दोस्त हो तुम्हे जब भी किसी भी सहायता की जरूरत हो तो तुम मुझसे कह सकते हो इसके बाद चुहा वहाँ से जाने लगा तो शेर बोला क्या तुम आज मेरी पीट पर नहीं कूदना चाहोगे चुहे ने जब शेर की ये बात सुनी तो वो खुशी से शेर की पीट पर चड़कर कूदने लगा चुहा शेर की पीट पर कूद ही रहा था कि शिकारी पिंजना लेकर शेर को लेने के लिए जंगल में पहुँच गए जब वो शेर के पास पहुँचे तो उन्होंने देखा कि जाल तो सारा कटा पड़ा है और शेर बाहर खड़ा है ये देखकर वो बहुत डर गए इसके बात शेर में जोर से दहाड कर शिकारीों को बहां से भगा दिया तो दोस्तों इस कहानी से हमें शिक्षा मिरती है कि हमें किसी को भी कम नहीं समझना चाहिए कुछ नहीं पता किस वक्त में कौन हमारे काम आ जाए